नमस्ते, Regional Flavours में आपका स्वागत है। इस Navratri में आप आलू टमाटर की जगह ये सब्जी बनाकर ट्राई कीजिए और आप एक बार ये सब्जी खाएंगे तो आपको इस सब्जी से प्यार हो जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए हम लेंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, एक से डेढ़ इंच अदरक घिसी हुई और दो छोटे टमाटर कटे हुए। अब हम लेंगे एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे वन फोर्थ कप रिफाइंड ऑयल या फिर देसी घी। यहाँ पर मैंने सनफ्लावर ऑयल का यूज़ किया है। तेल के गर्म होने पर हम इसमें डाल देंगे हाफ टेबल स्पून जीरा और जीरा के क्रैकल होने पर हम इसमें अदरक और मिर्च डाल देंगे। मिर्च और अदरक डालने के बाद हम इसे भुन लेंगे और हम इसे मध्यम आंच पर तब तक भुनेंगे जब तक अदरक अच्छी तरह से पक नहीं जाती। उसके बाद जो हमने टमाटर काट के रखे थे उसे हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसे भुन लेंगे। अब आंच को धीमी कर दीजिए और टमाटर को भुनने दीजिए। और तब तक हम एक कटोरी में लेंगे दो चम्मच दही और दही में डालेंगे एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, वन फोर टेबलस्पून सौंफ पाउडर, वन फोर टेबलस्पून जीरा पाउडर, वन फोर टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च। इन पिसे मसालों को हम दही के साथ मिला लेंगे और इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। जब ये सारे मसाले दही के साथ अच्छी तरह से मिल जाएं तब हम इसमें लगभग दो टेबलस्पून पानी डाल देंगे ताकि इन मसालों को कढ़ाई में डालने में हमें आसानी हो। अब आप देखिए टमाटर भी हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसमें अपना दही वाला पेस्ट डाल देंगे। दही को कढ़ाई में डालते समय या तो आप गैस को बंद कर दीजिए या फिर आंच को बिल्कुल धीमी कर दीजिए। और दही को डालने के बाद आंच को मध्यम पे कर लीजिए और इसे जल्दी जल्दी चलाते हुए टमाटर के साथ मिला लीजिए। और इसे चलाते हुए हमें तब तक भुनना है जब तक ये अच्छी तरह से पक ना जाए और ये किनारों पर तेल ना छोड़ दे। अब हम इसमें डाल देंगे स्वादानुसार सेंधा नमक। नमक मिलाने के बाद हम इसे बिल्कुल अच्छी तरह से भुनेंगे जब तक इसमें का सारा पानी सूख ना जाए। अब मसाले का सारा पानी सूख चुका है और इसने किनारे पर तेल छोड़ दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे उबले हुए आलू। मैंने चार मध्यम आकार के आलू को पहले ही उबाल कर रख लिया था। इसे हम हाथों से इस तरह से मैश करके कढ़ाई में डाल देंगे और आलू को मसालों के साथ मिलाकर लगभग दो मिनट के लिए हम भुन लेंगे। जब हमारे आलू भुन जाएं तब हम इसमें डाल देंगे लगभग डेढ़ कप पानी और पानी डालकर हम इसे सब्जी के साथ मिला लेंगे। उसके बाद लगभग पाँच से सात मिनट तक हम इसे ढककर पकने देंगे और इस दौरान हमें आंच को बिल्कुल धीमा कर देना है। अब बस कढ़ाई का ढक्कन लगा दीजिए और इसे पकने दीजिए।
और जब सात मिनट हो जाए तब हम ढक्कन हटा लेंगे और चेक करेंगे कि सब्जी हो गई है या नहीं। और ये देखिए, सब्जी बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुकी है और सारे मसालों का स्वाद आलू में अच्छी तरह से घुल चुका है। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया और इसको सब्जी के साथ मिला लेंगे। धनिया को सब्जी में डालकर हम इसे ढक देंगे और इसे पकने देंगे। इसे हमें अगले लगभग दो मिनट के लिए पकाना है और दो मिनट के बाद हम ढक्कन उठाएँगे और इसकी खुशबू पूरे घर में फैल चुकी है। और यकीन मानिए, ये खाने में इतनी स्वादिष्ट होती है कि आप इसे बिना व्रत के भी बनाकर खाएँगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए। आपसे मिलते हैं हम अगली वीडियो।